दोस्तों, आज हम देखेंगे SBI ATM और डेबिट कार्ड को ऑनलाइन कैसे अप्लाई करते हैं। दोस्तों, अगर आप एक एसबीआई कस्टमर है और एक न्यू एटीएम और डेबिट कार्ड को लेना चाहते हैं तो आप बिना ब्रांच जाके ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। आजकल maximum SBI user YONO SBI mobile banking app को यूज़ करते हैं। इसमें आप घर बैठे एटीएम कार्ड को ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, ब्रांच आने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो चलिए जानते हैं इसका पूरा प्रोसेस। दोस्तों, पहले yono SBI ऐप को ओपन कीजिए। अगर आपके पास yono SBI अकाउंट नहीं है तो अकाउंट डिटेल और डेबिट कार्ड डिटेल के साथ रजिस्टर कर दीजिए। Then account open होने के बाद आपके होम स्क्रीन के नीचे क्विक लिंक्स में सर्विस रिक्वेस्ट का एक ऑप्शन है, इस पर क्लिक कीजिए। Then service request में एटीएम और डेबिट कार्ड का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद आप अपना इंटरनेट बैंकिंग प्रोफाइल पासवर्ड को देके सबमिट के ऊपर क्लिक कीजिए। अगर आपको अपना इंटरनेट बैंकिंग प्रोफाइल पासवर्ड याद नहीं है तो नीचे फॉरगॉट पासवर्ड का एक ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके आप new internet banking profile password को बना सकते हैं। Then यहाँ पे रिक्वेस्ट न्यू और रिप्लेसमेंट का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कीजिए। न्यू डेबिट कार्ड को अप्लाई करने के लिए अकाउंट नंबर को चूज़ कीजिए। तो नीचे नेम ऑन कार्ड पे आप अपना नाम दीजिए। यहाँ पे आप अपना जो भी नाम देंगे वो कार्ड के ऊपर प्रिंट हो जाएगा। देन टाइप ऑफ कार्ड को चूज़ कीजिए। दोस्तों, एसबीआई में कई प्रकार के एटीएम और डेबिट कार्ड है। सभी एटीएम कार्ड की लिमिट एंड चार्जेस का वीडियो डिस्क्रिप्शन पे है। उस वीडियो को देखने के बाद आप कोई भी एटीएम कार्ड को अप्लाई कर सकते हैं, उसकी लिमिट एंड चार्जेस के बारे में आप सभी इन्फॉर्मेशन जान सकते हैं। देन यहाँ पे आपको तीन तरह का ऑप्शन मिलेगा, एक है वीसा कॉन्टैक्टलेस, दूसरा है रुपे ग्लोबल एंड तीसरा है वीसा ग्लोबल। इनमें से कोई भी एक ऑप्शन को चूज़ कीजिए। देन यहाँ पे बैंक रजिस्टर एड्रेस ऑटोमेटिक आ जाएगा, तो एड्रेस को सिलेक्ट कीजिए। यहाँ पे आपको अपना एटीएम कार्ड का डिलीवरी मिलेगा। नीचे टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करके नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कीजिए। अगर आपको और कोई तरह का डेबिट कार्ड चाहिए तो आपको ब्रांच से अप्लाई करना होगा। यहाँ पे जितना भी डेबिट कार्ड है उन्हीं को ही आप ऑनलाइन में अप्लाई कर सकते हो। ये जैसे यहाँ पे तीन ऑप्शन है तो यहाँ पे इसी तीन डेबिट कार्ड को हम ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। बाकी और कोई डेबिट कार्ड को लेना है तो आपको ब्रांच जाके अप्लाई करना होगा। देन आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को दीजिए एंड सबमिट के ऊपर क्लिक कीजिए। देन आपका एटीएम और डेबिट कार्ड सक्सेसफुली अप्लाई हो जाएगा एंड आपको एक रेफरेंस नंबर मिलेगा। इसी रेफरेंस नंबर के थ्रू आप एटीएम कार्ड को ट्रैक कर सकते हैं। दोस्तों, कार्ड अप्लाई होने के 10 या 15 दिन के अंदर आपको अपना डेबिट कार्ड मिल जाएगा। दोस्तों, yono SBI के अलावा हम एसबीआई के इंटरनेट बैंकिंग के थ्रू भी एटीएम और डेबिट कार्ड को अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, इस तरह आप yono SBI के जरिए एटीएम और डेबिट कार्ड को ऑनलाइन में अप्लाई कर सकते हैं। एंड ये वीडियो कैसा लगा अपने कमेंट पे बताइए एंड अच्छा लगे तो वहाँ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना। Thank you for watching.